मेरे प्रिय भाई बहनों, आप सभी को मेरा नमस्कार। जब हम अपना जीवन इस पृथ्वी पर जीते हैं तो करीब करीब सत्तर, अस्सी, नब्बे साल के करीब लोग एवरेज जो है उतना जीते हैं। कभी कभी लोग सौ साल भी जी लेते हैं कभी कभी <laughs> लोग सौ को भी पार कर देते हैं, लेकिन फिर उसके बाद क्या? आप समझ गए होंगे उसके बाद मृत्यु और मृत्यु ही है। और ये हमारा जीना, मरना, जन्म लेना, ज़िंदगी रहना यहाँ इस पृथ्वी में लगातार चलता रहता है। एक पीढ़ी आती है और वो जा कर के दूसरी पीढ़ी आ जाती है, दूसरी पीढ़ी जाती है तो तीसरी पीढ़ी आती है। और इस प्रकार से लोग अपना जीवन इस पृथ्वी पर बिताते हैं। जब किसी का जन्म होता है तो खुशी होती है और जब मौत होती है उसी व्यक्ति का तो बहुत दुख भी होता है। और वो स्वाभाविक भी है कि दुख होता है। अपने प्यार करने वाले लोगों से बिछड़ जाना बहुत दुख की बात होती है। अब प्रश्न ये उठता है कि क्या हमारा अस्तित्व मौत के बाद खत्म हो जाता है? ये बड़ा भारी प्रश्न है। बड़े बड़े फिलोसोफर, तत्व विज्ञान वाले इसके बारे में विचार करते हैं कि आखिर वो व्यक्ति जो ज़िंदा था कहाँ चला गया? कहीं मिल गया धूल में, आकाश में चढ़ गया, कहाँ उसका अंतिम पड़ाव है या बिल्कुल खत्म हो गया, उसको नहीं देख पाएँगे या क्या है? एक बड़ा भारी प्रश्न है और ये ज़बरदस्त सोचने वाला प्रश्न है। मैंने भी कई बार इसके बारे में सोचा, शायद आपने भी कई बार सोचा होगा कि मौत के बाद उस व्यक्तित्व का क्या है? क्या हमारे पास कोई आशा है? क्या हम और कहीं जिएँगे, आ, कहीं और मिलेंगे? और आ, कई प्रकार के ऐसे सवाल हैं। आज जो मेरा टॉपिक ये है कि जी हाँ, हमारे पास आशा है। विश्वासियों के पास आशा है। जो प्रभु यीशु मसीह को प्यार करते हैं उनके पास आशा है और हम यीशु मसीह में एक दिन फिर जीवित हो उठेंगे। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं कि बाईं तरफ वो टूम स्टोन है, ग्रेवयार्ड है, कब्रिस्तान है जहां पर वो व्यक्ति मरा है और उसके ऊपर लिखा हुआ है डेड, मरा हुआ, मृतक, ठीक है। और ये हम जब भी कोई यहाँ से इस दुनिया से चला जाता है तो हम उसको कब्रिस्तान में ले जा कर के गाड़ देते हैं और जो भी प्रॉमिसेस या प्रतिज्ञाएँ बाइबल में लिखी हैं वो पास्टर्स और दूसरे लोग उस व्यक्ति के जो संबंधी हैं उसको बोलते हैं, उसको समझाते हैं और उसको इनकरेज करते हैं, ठीक है। सो अब यहाँ पर वो आदमी तो चला गया अपने शरीर को छोड़ करके। अब प्रश्न यही उठता है, यार इसके बाद क्या? इसके बाद तो हम देखते हैं कि जो परमेश्वर का वचन साफ रीति से कहता है, इसके बाद तो दो चीजें हैं, या तो अनंत जीवन या अनंत नरक, हेल जिसे हम कहते हैं, दो स्थान हैं। अब जो विश्वासी है उसके लिए तो एक जीवन भरी आशा है, उसके लिए जीवन भरी आशा है, और वो आशा एक विश्वास के रूप में, सही रूप में उसको देख सकते हैं। तो जो व्यक्ति विश्वासी है, मसीही है, जिसने अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह को दिया, वो चाहे मृतक क्यों ना हो जाए, वो फिर से प्रभु में जीवित पाया जाता है। जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही बात हम यहाँ पर देखते हैं। मैं आपके लिए कुछ पदों को पढ़ूँगा जो इसी से संबंधित रखता है, आपको प्रोत्साहित करने के लिए, अपने आप को प्रोत्साहित करने के लिए, दूसरे विश्वासियों को प्रोत्साहित करने के लिए हम पढ़ेंगे। पाया जाता है दूसरा कुरिन्थियों उसका पाँच अध्याय, दूसरा कुरिन्थियों उसका पाँच अध्याय एक पद से सुनिए। क्योंकि हम जानते हैं कि जब हमारा पृथ्वी पर का डेरा सरीखा घर गिराया जाएगा तो हमें परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर एक ऐसा भवन मिलेगा जो हाथों से बना हुआ घर नहीं, परंतु चिरस्थायी है। इसमें तो हम कराहते हैं और बड़ी लालसा रखते हैं कि अपने स्वर्गीय घर को पहन लें, कि इसके पहनने से हम नंगे ना पाए जाएँ। और हम इस डेरे में रहते हैं और डेरे में बो, बोझ से दबे हुए कराहते रहते हैं, क्योंकि हम उतारना नहीं चाहते वरन और पहनना चाहते हैं, ताकि वह जो मरणहार है जीवन में डूब जाए। और जिसने हमें इस बात के लिए तैयार किया है वो परमेश्वर है, जिसने हमें बयाने में आत्मा भी दिया है। इसलिए हम सदा ढाढ़स बांधे रहते हैं और यह जानते हैं कि जब तक हम देह में रहते हैं तब तक प्रभु से अलग हैं, क्योंकि हम रूप को देख करके नहीं पर विश्वास से चलते हैं। इसलिए हम ढाढ़स बांधे रहते हैं और देह से अलग होकर प्रभु के साथ और भी उत्तम समझते हैं। कितनी अच्छी बात है, यहाँ तक हम पढ़ेंगे। तो जब कोई व्यक्ति प्रभु यीशु मसीह को जो प्यार करता है, प्रभु परमेश्वर के साथ है, तो उसका शारीरिक डेरा इस पृथ्वी पर रहता है। जैसे कि आपने सुना, मैंने आपके लिए पढ़ा, पहला पद में क्या लिखा हुआ है, क्योंकि हम जानते हैं कि जब हमारा पृथ्वी पर का डेरा सरीखा घर, ये जो शरीर है, ये शरीर जो बीमारी से गुजरता है, भूख से गुजरता है, प्यास से गुजरता है, है, कई प्रकार की तकलीफों से गुजरता है, और हम उसको दूर करने की कोशिश करते हैं। जैसे ही हम बीमार होते हैं तो हम क्या करते हैं, भाई अस्पताल जाओ, डॉक्टर से मिलो, और विशेष करके आजकल कोरोना के समय में तो और भी ज़्यादा लोग डॉक्टरों को देखना, आ, देखने के लिए जाते हैं। थोड़ी सी छींक आई नहीं कि बोले यार कहीं कोरोना तो नहीं हो गया। हम अपने, अपने आप को बचाना मांगते हैं, है कि नहीं? तो भूख लगती है तो हम खाना खाते हैं, प्यास लगती है तो हम पानी पीते हैं या कोई ड्रिंक पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक है या जो भी है, है ना। तो इस शरीर की आप और मैं कितनी अच्छी देखभाल करते हैं। अगर ठंड लगती है तो हम गर्म कपड़े पहनते हैं, हम इस शरीर को ढांकते हैं, लोगों से बातचीत करते हैं, कभी हम मजाक करते हैं, कभी हंसते हैं तो कभी दुखित होते हैं। अभी अभी जब मैं आपसे बात कर रहा था तो किसी का फ़ोन आया और वो भाई बहुत परेशान था, क्या करूं, आ, बड़े कोर्ट कचहरी के चक्कर में वो पड़े हुए थे। और फिर उन्होंने कहा मैं क्या करूं। मैंने उनको बस यही कहा, भैया तुम प्रभु के लोग हो, प्रभु के जन हो, ये सब परमेश्वर को छोड़ दो, चाहे आपको हानि क्यों ना उठाना पड़े, सह लो उसको, क्योंकि हम एक्चुअली इस दुनिया में हमेशा तो रहने वाले नहीं हैं। हैं? अगर हम घर, घर के पीछे लड़ते हैं, कोर्ट कचहरी केस वेस ये ताम झाम है, बहुत सारी चीज़ें होती है, मैं तेरे को देख लूँगा, कोर्ट में देख लूँगा और वकील कराऊंगा। अरे साहब क्या करेंगे हम ये सब लेकर के, हैं? ये घर जो अगर हम बनाए, डेरा बनाए इस पृथ्वी में, तो क्या हम अपने साथ लेके जाएंगे? अरे साहब मृत्यु में तो हम अपने नाखून तक को नहीं ले जाते, हम कुछ भी नहीं ले जा सकते, सब यहीं पर धरा का धरा रह जाता है। और मेरे साथ आप अपना सिर जरूर हिला रहे हैं कि बिल्कुल सही कहा। परमेश्वर का वचन कहता है कि हमारा इस जगत में रहना थोड़े समय का है, थोड़े समय का है यार, हाँ? अनंत काल का नहीं है। और जैसे मैंने शुरुआत में कहा नब्बे साल ज़्यादा से ज़्यादा सौ साल हो गया। फिर उसके बाद क्या, हमारा शरीर बूढ़ा हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है, दांत निकल जाते हैं, सुनने में कमी आ जाती है, देखने में कमी आ जाती है, भूख कम लगती है, मतलब परेशानी ही परेशानी। और कुछ लोग बोलते हैं यार इससे अच्छा तो मर जाना ही अच्छा है। कुछ लोग जो अस्पताल में हैं कितने बेचारे दर्द सह रहे हैं, दुख सह रहे हैं, ये इंजेक्शन, ये कटाई, ये छटाई, ये वो है, और क्या है ये हमारा वो मृतक शरीर है जो मरने वाला है इस दुनिया में। तो यही बात पौलुस क्या लिखता है, क्योंकि हम जानते हैं कि जब हमारा पृथ्वी पर का डेरा जो है, जो घर है, वो गिराया जाएगा। गिराया जाएगा मतलब ये जो शरीर है वो डेरा है हमारा, इसी के अंदर तो हम रहते हैं ना, हमारी आत्मा इसी के अंदर रहती है। हम्म, आपकी आत्मा आपके अंदर इस शरीर में रहती है, मेरी आत्मा मेरे शरीर के अंदर रहती है। और जब हमारा कॉल आता है कि भाई तुम्हारा टाइम खत्म पृथ्वी में, तो जब गिराया जाएगा ये घर, ये शरीर जब गिर जाता है, तो हम क्या बोलते हैं, ये, ये आदमी मर गया, मृतक हो गया, डेड, ही is dead. अब उसके बाद जो प्रश्न मैंने आपसे पूछा था शुरुआत में कि वो व्यक्ति कहाँ है, अब आप सोच रहे होंगे कि आपके परिवार वाले, आपके संबंधी जो बहुत बूढ़े हो गए और फिर चले गए इस दुनिया से, यदि वे विश्वासी थे तो आपको तो भाई आनंद मनाना चाहिए कि एक दिन हम उनसे मिलेंगे, यदि आप भी अगर विश्वासी हैं तो। जी हाँ, मैं विश्वासी हूँ और आ, मेरे साथ जो काम करते थे, मिनिस्ट्री में थे, प्रभु के लोग थे, वो चले गए इस दुनिया से, हमारे रिलेटिव भी चले गए, लेकिन वो विश्वासी थे। तो एक दिन क्या है, हमारे पास आशा है कि हम प्रभु से मिलेंगे। क्यों? क्योंकि हम मर भी गए तब भी जीवित हैं, मृतक पर जीवित, डेड येट अलाइव। और इसी बात को परमेश्वर का वचन बड़े साफ रीति से कहता है कि ये जो डेरा है पृथ्वी पर का घर, वो गिराया जाएगा, तो हमें परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर एक ऐसा भवन मिलेगा जो हाथों से बना हुआ नहीं, हाथों का बना हुआ घर नहीं, परंतु चिरस्थायी अनंत काल का जीवन। ये यहाँ का जो पृथ्वी का जो जीवन कितना था, अनंत काल का नहीं था, क्षणिक समय का था, भाप के समान था, धुएँ के समान था, फूल के समान था, सवेरे निकला शाम को खत्म। ठीक उसी प्रकार से हमारा जीवन है, चाहे वो कितने ही साल हम गुजारें, एक न एक दिन तो हमें इस दुनिया से जाना है। अब जाना कहाँ है? स्वर्ग तो जाना है भाई, है ना? यही तो गुड न्यूज़ है, नहीं है? स्वर्ग जाना है। जैसे कि आप दाहिनी तरफ देख रहे हैं कि ये व्यक्ति बाईं तरफ इसका शरीर तो गड़ा, गड़ा दिया गया, गाड़ दिया गया भैया, हाँ, लेकिन जिस समय वो इस दुनिया से गया उस समय वो प्रभु में बादलों में से होकर के स्वर्ग की ओर ऊपर उठाया जा रहा है। जीवित, असली में असली जीवन अब शुरू हो रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो असली जीवन है ना, ये चिरस्थायी है, अनंत जीवन है। यहाँ पर मौत आने की नहीं। बाइबल में तो यही लिखा हुआ है, प्रकाशित वाक्य उसका 22 अध्याय और उसका पहले पास से। फिर उसने मुझे ये, ये मतलब स्वर्ग के भवन के बारे में, स्वर्गीय नगरी के बारे में बात चल रही है। फिर उसने मुझे बिल्लौर के समान झलकती हुई जीवन के जल के एक नदी दिखाई दी, जो परमेश्वर और मेमने के सिंहासन के निकलकर उस नगर की सड़क के बीचों बीच बहती थी। नदी के इस पार और उस पार जीवन का पेड़ था, उसमें बारह प्रकार के फल लगते थे और वह हर महीने फलता था और उस पेड़ के पत्तों से जाति जाति के लोग चंगे होते थे। फिर श्राप न होगा और परमेश्वर और मेमने का सिंहासन उस नगर में होगा और उसके दास उसकी सेवा करेंगे। वे उसका मुंह देखेंगे और उसका नाम उनके माथों पर लिखा होगा। वहां फिर रात नहीं होगी और उन्हें दीपक और सूर्य के उजाले की आवश्यकता न होगी, क्योंकि प्रभु परमेश्वर उन्हें उजाला देगा और वे युगान युग राज्य करेंगे। जी हाँ, ये बात यहाँ पर लिखा हुआ है, युगान युग वो राज करेंगे। और वहां पर लिखा हुआ है वहां पर कोई मौत नहीं है, हा? कोई मौत नहीं है। क्यों? क्योंकि ये अनंत जीवन की नगरी है, अनंत जीवन वाला भवन है जो परमेश्वर आपके लिए और मेरे लिए बनाया हुआ है, है ना। तो यही बात लिखी हुई यहाँ पर, पहला पद, क्योंकि हम जानते हैं कि जब हमारा पृथ्वी भर का डेरा सरीखा घर गिराया जाएगा तो हमें परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर एक ऐसा भवन मिलेगा जो हाथों से बना हुआ घर नहीं परंतु चिरस्थायी है। भाई इस, इस भवन में, मतलब इस घर में जो अभी शारीरिक रूप से हम रह रहे हैं इस दुनिया में, इसमें क्या है? कराना है, मुसीबत है, बीमारी है, चोट है, हर्ट है, है? इसमें तो हम कराहते हैं और बड़ी लालसा रखते हैं। क्यों? क्योंकि हम इस करहाने से निकल करके स्वर्गीय घर को पहन ले, हैं? हम नंगे ना हों, हम इस बोझ में दबे ना रहें। ये ऐसा घर होगा जहां अनंत अनंत काल का होगा। हाँ, इसलिए मेरे प्रियो, ये जो यहाँ पर आशा वाली बात जो मैं आपके सामने रख रहा हूं वो यही है कि जो लोग प्रभु पर विश्वास करते हैं, आठवां पद यहाँ पर लिखा हुआ है, दूसरा कुरिन्थियों उसका पांच अध्याय और आठ पद में यही लिखा हुआ है, इसलिए हम ढाढ़स बांधे रहते हैं और देह से अलग हो करके प्रभु के साथ रहना और भी उत्तम समझते हैं।
हाँ तो देखिए दो जीवन है, एक तो शारीरिक जीवन है जो हम इस दुनिया में बिताते हैं, करेक्ट। अब आपकी जो भी उम्र है, आप जवान हो या मिडिल एज के हो या ओल्डर हो, बच्चे हो, जो भी हो, देखिए जो भी परमेश्वर ने हमें समय दिया है, हमारी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि हम उसको परमेश्वर की महिमा के लिए बिताएँ, ठीक है। अच्छा, जब हमारी मौत आती है, जब मतलब शारीरिक मौत, तो मेरी ये आशा है कि उस शारीरिक मौत आने से पहले आपने अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह को दिया, और जब आपने दिया है तो आपके लिए ये एक आशा है, जीवित आशा है। क्या है जीवित आशा? कि भाई हम प्रभु के साथ सदा सदा उसमें मिलते रहेंगे। बल्कि एक, एक जगह पे और लिखा हुआ जो मैं आपके लिए पढ़ना माँगता हूँ, पाया जाता है पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय। मतलब अगर यीशु मसीह आ जाते हैं हमारे जीते जी, तो भाई ये बात आपके लिए भी है। हुँ? और क्या लिखा हुआ है? पंद्रह पचास, पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय पचासवें पद में, हे भाइयों मैं यह कहता हूँ कि मांस और लहू परमेश्वर के राज्य के अधिकारी नहीं हो सकते और न नाशवान अविनाशी का अधिकारी हो सकता है। यदि हमारा नया जन्म हो गया है तब तो हम परमेश्वर के स्वर्ग के अधिकारी होंगे। यदि हमारा नया जन्म नहीं हुआ है तो भैया ये हम नाशवान जगह में जाएँगे, पक्की बात है। लेकिन अब पौलुस बोलता है मैं तुम्हें एक भेद की बात बताता हूं। अब सुनिए क्या भेद की बात है, इक्यावन पद से। देखो मैं तुमसे भेद की बात कहता हूं कि हम सब तो नहीं सोएँगे, सोएँगे मतलब मरेंगे नहीं, हम सब नहीं मरेंगे, परंतु सब बदल जाएँगे। कैसे बदले जाएँगे? बावन पद। और यह क्षण भर में पलक मारते ही अंतिम तुरही फूकी जाएगी, क्योंकि मुर्दे जी उठेंगे, मुर्दे अविनाशी दशा में उठाए जाएँगे और हम बदल जाएँगे। क्योंकि अवश्य है वह नाशवान देह अविनाश को पहन ले और यह मरणहार देह अमरता को पहन ले। क्या बात है, क्या बात है, जीवित, आमीन। और जब यह नाशवान अविनाशी को पहन लेता है तो यह मरणहार अमरता को पहन लेगा, तब वह वचन जो लिखा है पूरा हो जाएगा। जय को मृत्यु, जय ने मृत्यु को निगल लिया। हे मृत्यु तेरी जय कहाँ रही, हे मृत्यु तेरा डंक कहाँ रहा। लेकिन सत्तान सत्तावन पद में लिखा है, परंतु परमेश्वर का धन्यवाद हो जो हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें जयवंत करता है। इसलिए हे भाइयों, दृढ़ और अटल रहो और प्रभु के काम में सर्वदा बढ़ते जाओ, क्योंकि जानते कि तुम्हारा परिश्रम प्रभु में व्यर्थ नहीं है। पहला थेसलुनीकियों उसके चार अध्याय में क्या लिखा लिखा हुआ है कि हम उठाए जाएँगे नया जीवन पाते हुए। जब प्रभु यीशु मसीह आएँगे बादलों के साथ तो हम भी उनके साथ बादलों में चले जाएँगे और हमेशा हमेशा बादलों में पहुंचकर स्वर्ग पहुंचेंगे और वहाँ हमेशा का जीवन, चिर स्थायी जीवन, अनंत काल का जीवन हम परमेश्वर के साथ बिताएँगे। तो ये तो बहुत बड़ी खुशी की बात है भाई। हम सब विश्वासियों के लिए इसमें आप आमीन बोल सकते हैं, हालेलुया बोल सकते हैं, खुशी मना सकते हैं, क्योंकि हमारे पास एक जीवित आशा है। तो ये ना सोचे कि हम मृतक हैं, मृतक हैं पर जीवित। जैसे हम मरते हैं वैसे जीवित हो जाते हैं। ये है साहब, जैसे ही हम मरते हैं हम जीवित हो जाते हैं प्रभु में और उसके साथ अपना जीवन हम बिताते चले जाएँगे। तो प्रश्न जो मैंने आपके सामने रखा था, भाई मौत के बाद क्या है? जीवन है उन लोगों के लिए जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं। सो आइए हम इस बात को इन इकरार करें, माने कि हम यीशु मसीह में जीवित हैं। आमीन।